आप जहीं दोस्तों Welcome back और एक ने वीडियो में और इकने टॉपिस के साथ मैं हूँ राजेश और में हूँ डोक्यदेवू दोस्तों आज का वीडियो हम लेके आया है फिर से पठानपाई यूटूबर जो है जिसकी सेनल से है और वो अपंगानिस्तान से हैं और दोस्तों इस इंडिया वर्सिज पाकिस्तान मेश में एहम्दाबाद के मुस्लिम पाकिस्तान को सपोर्ट करें पाक एक्स प्लेयर मुस्ताक अहमद का बोलना है जो पाकिस्तान के प्लेयर थे अभी मतलब रिटायर है उन्होंने कहा है कि मतलब पाकिस्तान टीम जब एहम्दाबाद में खे करेंगे हैं हलाकि आपके जो क्रिकेट प्रेमियों जो है वो उसको विज़ा नहीं मिला इंडिया आने के लिए तो आप अच्छे से खेलने देंगे तेंशन मतलों तीक हैं बढ़ाँ इसा बोल दोंगे यार पाकिस्तान देंगा तो वो नहीं मजाएगा तो सवे दोस्तों पहले वीडियो देखते हैं वीडियो तक पर पहली बार आया और अब ने सब्क्राइब नहीं किया है तुछ न को सब्क्राइब जरूर से कर लिजेगा और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक से जरूर से कीजिए चलिए वीडियो को स्टाट करते हैं क्यों से गाली दूँ भाई एकल खानी मागा पटा पजाबा बगहरत दल्ला साले है अधिया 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 खर बच्छिया आई दो सानो आई दालखोरो आई टिसमारा तो बाई ये जो आप पिक देख रहें ये बिलकुल हकीकत है और आपने देखा भी होगा हम त पाक्सान के एक्स क्रिकेटर मुच्ताक एहमद ने कहा कि हैदाबात और एहमदाबात में जो है कापी ज्यादा मुस्लिम है मुझे उमीद है कि वो मुस्लिम पाक्सान के टीम को जरूर सपोर्ट करेंगी यानि के 14 अक्तूबर पाकिस्तान वर्सिस हिंदुस्तान का अगर जब मैच होगा हिंदुस्तान के अंधर मुसल्मान आके अपनी अपने देश को छोड़के अपने देश की टीम को छोड़के पाकिस्तान को सपोर्ट करें बाई आज पहली बार खेने को दिल कर रहे हैं, ओ बाई मारो मुझे मारो बाई समझ में ये नहीं आता, आप लोगों के दिमाग में कुछ है भी ठटी ये वरी हुई है या आप लोगों के उपर का फ्लोर सब का खाली है या पिर एक हाथी बनों का खाली है मिरे क्यांसे पाकस्तान में जब भotचा पेदा होता है तो वो हस्पिटल में उसका उपर फ्लोर खाली कर देते हैं कोई दिमाग का भी कारोबार है क्या पाकस्तान में होसकता है लोगों का दिमाग निंकल निंकल करे बेच रहे हो किसी और देश को बताओ यार एक देश अपने एक लोग अपने देश की टीम को छोड़के तुमारी देशत गर्द आतंकुआधी बिकारी कंजर कीम को सपोर्ट करेगी तुम जैसे बगहरतों को सपोर्ट करेगी अजीब बात है यार एक बच्चा भी ऐसी बात ना कर दे यार एक छोटे से पूछोगे न वो भी आपको इसी बात नहीं करेगा कि हिंदोस्तान वर्सिस पाकिस्तान का मैच है और फिर आम बंदा पुस्की छोड़ना बहुत फरक होता है आम बंदे की पुस्की और किसी ऐसे बंदे की पुस्की जो कुछ रहा हो कुछ पुस्किया उसने इंटरनेशनल म अरे भाई ये बोलने की क्या जरूरत थी बस इतना बोल देते कि हिंदोस्तान के जो मुसल्मान हैं वो सब हमारी टीम के लिए के किलो आटे का बंदू बस करो आते वे एक दो ट्रक बढ़के दे देना उनको ये बोल देते तो समझ में आ जाता चलो मान लिया केमदाबाद और हैदराबाद में से लोग हैं जो पाकिसान की टीम को सपोर्ट करेंगे भाई क्या उनके अंदर इतना जिगरा होगा कि वो ग्राउन में आके हिंदोस्तान की टीम को सपोर्ट करेंगे तेगे ये तो बात की बात है लकिन ऐसा कौन करेगा या इसको तो सोच के ही अजीब सब महसूस हो रहा है यार ये क्या है ये कंजर कौम है बगेरत कौम है बिना दिमाग क्या है गुटने पर चलती है क्या ये कौम किसी ने सच कहता कि काइद आजम का दिमाग गुटनों में था तो उसकी कौम कभी दिमाग गुटनों में होगा लेकिन हम नहीं हमकुम लग रहा था यार यह कोई मजाक है कोई पहली है कोई जोक है लेकिन आज समझ में आया कि हकीकत मही काइद आजम का दिमाग गुटनों में क्योंकि गुटनों में नहीं होता तो वह ऐसी कौम को छोड़के नहीं जाता जो बोले हैं कि हिंदुस्तान के मुसल्मान जो है वहां के पाकिस्तान की टीम को सपोर्ट कर रहे हैं हम मनें सिब इतना सुना था कि पाकिस्तान के अंदर जो बेवकूव जाहिल कंजर बगेरत जो हैं वो गुलखान है लेकि नहाच पता चला कि यह सभी एक जैसे हैं भाई इनमें कोई फरक नहीं है इनके वहां का कोई भी बंदा हो किसी भी लेंग्विज का हो यह सब इसे कंजर दल्ले हैं भाई बताओ इसमें भी इन लोगों के दिमाग कहां कहां जहां तक शैतान क दिमाग नहीं जाता वहां पाकिस्दानी पहुंच जाता है जो है जो गलत कामों में हिंदुस्तान के मुसल्मान आके वाई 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 आज पहली बार जिंदगी में एक ऐसी वीडियो बना रहा हूं कि कहने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है वह सिब गाली देने का दिल कर आए दौसान आए दालखोरों आए चिसमारान आज तो पश्टों पे भी गालिया देनी यह पिर भी नहीं सुद्रेंगे यह दल्ले साले हैं दल्ला यह दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में बाबार तेंको दोस्तों वीडियो को यहां तक देखने के लिए और पाकिस्त मिल सकता है सभी भारतियों की और से मिलेगा उसमें दो राइ नहीं है लेकिन से पोसें क्रिकेट की वज़े से और वह भी स्पोर्ट की वज़े से बाकि आप ऐसा ही कहांगे कि आपके टीम को बोलो की टीम हार रहे हम जिच्जे लोगों को ज्यादा है वेलिकम मिले अच्छ लोगों की वह बढ़ गई है कि अभी इंडिया के मुसल्मान पाकिस्तान टीम को सपोर्ट करें और वह भी मतलब एक स्पोर्ट में ऐसा स्टेटमेंट एक स्पोर्ट में ऐसी बात करें लब कुस भी सोसे समझे बिना सब्सक्राइब में आशा करते हैं कि हमारी तीम वहां पर खहल रही है तो पाकिस्तान आवाम हमें सपोर्ट करेगी इसले तो सही लगता यह ऑं और पाकिस्तान टीम का सपोर्ट करेंगे यह लोग बोल रहे हैं तो कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं कुछ तो डाउर हो सकता है ना यह लोग क्यों बोल रहे हैं हर एक सिद्वर्थ पार आप बिख मंगो आपको बिख मंगने के अला कोई और कुछ और है आपके पास स्वाइष कौई आपने सफोर्ट मांगा है सब्सक्राइबा प्लेएर होते हैं इसको हर 6 नहीं देखा आपने नाच कि अधिक्षिश्च नहीं तो उसके उनको मना नहीं करें लेकिन इतना इंदिया में प्रसलित नहीं था लेकिन हमने हम ने हम अच्छे हैं अभी प्लें प्ल क्रिकेट में इंडिया जीता आप लोगों के पास और कुछ टाइम है या दिमा मतलब उपली मनजिल तो है ही नहीं नहीं वह तो पकते हैं घृटनो पर नहीं है नहीं उसके पास है और यह पहले बात होई थी कि इंडिया नहीं आएगा पाकिस्तान में खिलने ऐसे है कि दव्रमेश राधा ना उस समय केसे केसे स्टेटमेंट दिये और इन प्रिकमंगों को सरम भी नहीं आती जैसे बीसी सी आये ने थोड़ा बहुत बोटी भेका और लपक लिया तो यही है आप चाटने के लिए पोहुं सब्सक्राइज को अ बोड़ए है उसकी टीम ऐखेलने तो प्रिक्राइज को मोटिवेट करेंगी इसकी तीम उसको मोटिवेट करेंगी उसकी से आइडिया देगी वह बात समझ में आती है लेकिन एक स्पोर्ट में इनको इतनी शारी सीजों की ज़रूत नहीं होती तो ही वह पाकिस्टान को चाहिए हो सकते हैं हमारे टीम हमारे टीम को सिर्फ मोरर अब चाहिए उसको यह से खिलना है उनको ही पता है लेकिन हाला कि उसक सब्सक्राइब दोस्तों इस वीडियो से फिलाला विदाइए लेते हैं मिलते हैं नहीं वडियो में आपके साथ पिल्देम जैहिंग जैभारा